अब देखो बे, इस वीडियो के अंदर हम तुम्हें बताएंगे कि कैसे तुम magic bullet plus antenna in O B B file बनाओगे, क्योंकि देखो एंटीना इन ओबीबी फाइल के ऊपर किसी ने भी वीडियो नहीं बनाया था, तो हमने सोचा चलो यार हम ही मौके पे चौका मार देते हैं। और देखो ये वाला जो मेथड है ये दोनों गेम के अंदर वर्किंग है, F F F M max. तो तुम बिंदास इस मेथड को अप्लाई करके अपने गेम के लिए ओबीबी फाइल को बना सकते हो। और देखो जो भी कोडिंग का हम प्रयोग करेंगे उसका लिंक तुम्हें कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लेना। तो चलो फिर हम तुम्हें इस फाइल को बनाने की विधि को बताते हैं। अभी देखो तुम्हें ये दो फाइल को डाउनलोड कर लेना है। पहला रहेगा config and O B B editor and दूसरा रहेगा F F and F M max magic bullet plus antenna in O B B, ठीक है। तो इन दोनों फाइल को डाउनलोड कर लेना। अब देखो ये वाला जो एप्लीकेशन तुम्हें दिख रहा है इसका नाम एम टी मैनेजर है, ये भी तुम्हें मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लो। अभी तुम्हें पहले आ जाना है अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे देखो ये हमारा डाउनलोड फोल्डर है एंड इसके अंदर आ जाने के बाद अभी देखो हमने यहाँ पे ये वाला फोल्डर क्रिएट करके रखा हुआ है ओबीबी मेकिंग के नाम से। तो तुम्हें भी अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर एक फोल्डर क्रिएट कर लेना है एंड फोल्डर को बनाने के लिए यहाँ नीचे सबसे नीचे प्लस आइकन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करके अपने फोल्डर का नाम डाल देना एंड नाम डाल देने के बाद तुम्हें यहाँ पे फोल्डर का बटन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर देना, तुम्हारा फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। अब तुम्हें इसके अंदर आ जाना है एंड यहाँ पे आ जाने के बाद ये दो फाइल डाउनलोड कर लेना है। अभी तुम्हें सबसे पहले इन दोनों फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए एक के ऊपर ऐसा लॉन्ग प्रेस करके रखो, एक्सट्रैक्ट का बटन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट टू करंट डायरेक्टरी ये टिक करके ओके कर देना है। इसके बाद तुम्हें सेकंड वाले को भी लॉन्ग प्रेस करके रखो, एक्सट्रैक्ट टू के ऊपर क्लिक करो, एक्सट्रैक्ट टू करंट डायरेक्टरी ये टिक करके ओके कर देना है। इसके बाद तुम्हारी दोनों फाइल जो है वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। अभी तुम्हें ये जो जिप फाइल रहेगा, जिप फाइल को ऐसा स्वाइप करके सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर देने के बाद लात मार के डिलीट कर देना है। अब इन दोनों फाइल को डिलीट कर देने के बाद तुम्हें इस वाले फोल्डर के अंदर आ जाना है। अब यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे तीन चार फाइल्स देखने को मिल जाएगी। पहला रहेगा ये एट फाइव एफ ई और आगे जो भी कोड लिखा है ये हमारा एंटीना की फाइल है एंड ये एंटीना का कोड है। ये जो लास्ट में न्यू टेक्स्ट मैश लिखा है ना, तो ये हमारा एंटीना का कोड है। ये और ये ये दोनों हमारा एंटीना का कोड है एंड ये और ये ये दोनों हमारा मैजिक बुलेट का कोड है, ठीक है। तो अभी पहले हमें अपने गेम के फोल्डर के अंदर से दो फाइल को उठा लेना है। तो उसके उससे पहले जो है हमें यहाँ पर पहले आ जाना है ये magic bullet code for three B three B वाले के अंदर एंड यहाँ पर आ जाने के बाद यहाँ पर देखो कुछ फाइल नेम लिखा रहेगा, file name and path I D, ठीक है। तो तुम्हें पाथ आईडी को याद कर लेना है एंड फाइल नेम को कॉपी कर लेना है। तो कॉपी कर लेने से पहले हम जो भी हमारे क्लिपबोर्ड में रखा हुआ है उसको सब क्लियर कर देते हैं यहाँ से। हाँ देखो यहाँ पे क्लियर हो गया है। अभी हम पहले फाइल नेम पहले इसको कॉपी कर लेते हैं थ्री थ्री बी वाले को एंड अब बैक आएंगे। अब इधर साइड आ जाएंगे magic bullet for double E twenty five के अंदर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद इसको भी कॉपी कर लेंगे यहाँ पे, तो डबल ई ट्वेंटी फाइव वाले को भी कॉपी कर लेंगे। इस तरीके से हमारा दोनों कॉपी हो जाएगा। अब तुम्हें यहाँ पे बैक आ जाना है, यहाँ पे एक बार इस तरीके से बैक कर देना है। अभी तुम्हें दूसरी साइड वाले में थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आना है स्टोरेज डायरेक्टरी, then आना है तुम्हें एंड्रॉयड के अंदर, उसके बाद ओबीबी। ओबीबी के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे एक फोल्डर देखने को मिल जाएगा com dot D T S dot and यहाँ पे देखो गेम नेम लिखा है, लेकिन तुम्हारे में यहाँ पे क्या लिखा रहेगा, एफ एफ का पूरा नाम, ठीक है।
एफ एफ मतलब गेम रहेगा, जो भी समझ जाओ किस गेम की हम बात कर रहे हैं, एंड उसका पूरा नाम लिखा रहेगा। एंड देखो अगर एफ एफ मैक्स है तो यहाँ पे टी एच की जगह मैक्स लिखा रहेगा, एंड एफ एफ अगर नॉर्मल है तो यहाँ पे टी एच लिखा रहेगा। तो हमारा तो नॉर्मल है तो हम इसके अंदर आ जाएंगे। एंड अगर तुम लोग सोच रहे हो कि ये रीनेम हमने क्यों किया है, क्योंकि देखो यार रीनेम नहीं करेंगे इसका पैकेज नेम दिख जाएगा तो हमें स्ट्राइक वगैरह लग सकती है, ठीक है, तो इसीलिए हमने रीनेम कर दिया है। बाकी तुम्हारे में एफ एफ का पूरा नाम लिखा रहेगा। अभी तुम्हें ये जो main dot two zero one nine रहेगा ये तुम्हारे डिवाइस में कुछ और आगे लिखा रहेगा नंबर, लेकिन तुम्हें इस वाली फाइल को ऐसा टैप कर देना है। टैप कर देने के बाद आ जाना है यहाँ पे आर्काइव व्यूअर के ऊपर, एंड यहाँ पे आ जाने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे आ जाने के बाद फिर आना है तुम्हें एसेस्ट के अंदर, उसके बाद बीन के अंदर, बीन के अंदर आ जाने के बाद डाटा के अंदर आ जाना है। डाटा के अंदर आते ही थोड़ा सा ये लोडिंग होने लगेगा एंड लोड हो जाने के बाद इस तरीके से खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हें सबसे ऊपर देखो थ्री डॉट मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है, फिर सर्च पे आ जाना है। सर्च पे आ जाने के बाद जो भी लिखा रहेगा इसको हटाना एंड तुमने जो अपना फर्स्ट फाइल नेम कॉपी किया था, तो यहाँ पर देखो पहला वाला हमारा था थ्री बी थ्री बी, इसको यहाँ पे ले आकर के इस तरीके से पेस्ट कर देना है, then okay कर देना है। ओके कर देने के बाद ये तुम्हें इस तरीके की फाइल को फाइंड करके दे देगा। अभी तुम्हें इसके ऊपर ऐसा टैप कर देना है। टैप कर देने के बाद तुम्हारी जो फाइल रहेगी वो ग्रीन कलर कलर से बोले तो इस तरीके से हाईलाइट हो जाएगी। अब तुम्हें ये हाईलाइटेड फाइल को इधर साइड ऐसा लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर देना है। तो इसके ऊपर क्लिक करो, ओके कर दो, तुम्हारी फाइल जो रहेगी वो इधर साइड कॉपी हो जाएगी। तो इधर साइड इसको कॉपी कर लेने देते हैं। हाँ, ये कॉपी हो चुका है। अभी तुम्हें इधर साइड फिर से ऐसा टच कर देना है थोड़ा सा एंड यहाँ पे फिर से थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करो, सर्च पे आओ एंड ये वाली फाइल को हटाओ, मतलब नेम को हटाओ एंड यहाँ पे सेकंड फाइल नेम पेस्ट कर देना है जो कि रहेगा double E twenty five and इसको ओके कर देना है। Then ये फाइंड ओके आ जाएगा, इसके ऊपर टैप करो एंड ये भी जो है वो ग्रीन कलर से हाईलाइटेड हो जाएगी फाइल। तो यहाँ पे देखो ये ग्रीन कलर से हाईलाइट हो चुकी है। अब लॉन्ग प्रेस करके रखो, इधर साइड बोले तो इसको भी एक्सट्रैक्ट कर लो। अब ये कर देने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पे देखो ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अभी तुम्हें पहले इसका पाथ आईडी याद कर लेना है, तो हम लोग फिर से आएंगे इसके अंदर एंड इसका थ्री बी थ्री बी वाले का पाथ आईडी है नाइन्टी फोर, यहाँ पे इसको बैक करेंगे and double E twenty five वाले का पाथ आईडी है फोर्टी वन, ठीक है। इतना तुम्हें याद कर लेना है, अपनी खोपड़ी में बैठा लेना है। अब इसके बाद तुम्हें बोले तो अपना वो खोल लेना है एक्सागेयर, लेकिन उसको खोलने से पहले फिर से तुम्हें इस वाले फोल्डर के अंदर आना है। एक साइड ये खोल लेना जहाँ पे ये दोनों फाइल रहेगी एंड एक साइड फिर से इस फोल्डर के अंदर घुसो एंड ये जो एट फाइव वाली फाइल है ना इसको भी इधर साइड मूव करा दो, ठीक है। तो ये तीनों फाइल हमारी आ चुकी है एंड हमने क्या याद किया था, थ्री बी थ्री बी वाले का हमारा पाथ आईडी है ninety four and double E twenty five वाले का है फोर्टी वन। एक बार कंफर्म भी कर लेते हैं। यहाँ पे देखो डबल ई वाले का फोर्टी वन है पाथ आईडी एंड इसका है नाइन्टी फोर। तो इसको याद कर लिया है हमने। अभी तुम्हें अपना एक्सागेयर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो देखो एक्सागेयर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आना है मैनेज कंटेनर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद अगर पहली बार इंस्टॉल करोगे तो तुम्हें यहाँ पे कंटेनर नहीं मिलेगा। यहाँ पे प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करके कंटेनर बना लेना। अभी देखो काफ़ी सारे लोग बोलते रहते हैं कि भाई यार हमें एक्सागेयर का डाउनलोड लिंक नहीं मिल रहा है। तो देखो हमने इसको जो है सिर्फ ए पी के अपलोड किया है एंड लेकिन अगर तुम्हें इस इसका मतलब एक्सागेयर का A P K plus O B B दोनों चाहिए तो जा करके यार यूट्यूब पर सर्च कर लेना है एक्सागेयर गोल्ड, एक्सागेयर नॉर्मल, जो भी तुम्हें वर्जन चाहिए इसका यूट्यूब पर सर्च करो, काफ़ी सारी वीडियोस पड़ी है, उन सब के मतलब जा करके एंड डाउनलोड कर लेना। एंड सेटअप करना है तो सेटअप वीडियो हमने बना दिया है, वो तुम्हें मिल जाएगा, ठीक है। उसको जा करके सेटअप कर लेना एंड डाउनलोड करना हो तो यूट्यूब पे सर्च कर लेना, तुम्हें काफ़ी सारी वीडियोस देखने को मिल जाएगी किसी और की, तो वहाँ से जा करके डाउनलोड कर लेना।
अब तुम्हें यहाँ पे कंटेनर बना लेने के बाद कंटेनर के थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करो। उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे आ जाओ एंड यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे कलर डट के ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे इसको थर्टी टू बिट सेलेक्ट कर देना है। अब इसको कर देने के बाद बैक करो। बैक कर देने के बाद वापस से थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पे एक तुम्हें ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रन एक्सप्लोरर, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक कर दो एंड यहाँ पे क्लिक करते ही तुम्हारा जो एक्सा गियर रहेगा वो ओपन होना चालू हो जाएगा। तो देखो एक्सा गियर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे वो वाला फोल्डर देखने को मिलेगा जो कि तुमने अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर क्रिएट किया था। तो ये वाले फोल्डर के ऊपर ऐसा डबल टैप कर देना है, तुम इसके अंदर घुस जाओगे। अब यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे config and O B B editor के अंदर आ जाना है एंड यहाँ पे आ जाने के बाद एक फाइल देखने को मिलेगी assist bundle extractor dot E X E. तो इस वाले फाइल के ऊपर ऐसा डबल टैप कर देना है एंड यहाँ पे टैप कर देते ही इसका जो प्रोग्राम रहेगा वो कुछ इस टाइप से ओपन हो जाएगा। अब तुम्हें यहाँ पे फाइल के ऊपर टैप कर देना है, उसके बाद ओपन पे आ जाना है एंड यहाँ पे आ जाने के बाद my computer D वाले फोल्डर के अंदर एंड इसके अंदर आने के लिए डबल टैप करते जाओ, तुम इसके अंदर घुसते जाओगे। एंड यहाँ पे आ जाने के बाद फिर से ओ बी बी के अंदर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद अभी हम लोग सबसे पहले क्या क्रिएट करेंगे, जो हमारा एंटीना की फाइल रहेगी उसको क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो एंटीना की फाइल ये वाली है एट फाइव एफ ई और आगे जो भी लिखा है, तो इस वाली फाइल के ऊपर ऐसा इसको टैप करो, ये सिलेक्ट हो जाएगी एंड इसको कर देने के बाद ओपन कर लो। ओपन कर लेने के बाद अभी तुम्हें किसी एक के ऊपर टैप करो एंड सबसे नीचे आ जाओ। सबसे नीचे आ जाने के बाद सबसे लास्ट वाले को सिलेक्ट करके ओके कर देना है। अब ये ओके कर देने के बाद अभी तुम्हें यहाँ पे बड़े ही ध्यान से देख लेना है और यहाँ पे तुम्हें क्या सिलेक्ट करना है, टेक्स्ट मैक्स, ठीक है। और टेक्स्ट मैक्स की जो आईडी रहेगी वो रहनी चाहिए पाथ आईडी उन्नीस। तो यहाँ पे हम लोग पाथ आईडी उन्नीस देख लेते हैं, ये है पाथ आईडी एंड यहाँ पे एक दो तीन चार लिखा है एंड यहीं पे तुम्हें उन्नीस ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे देखो उन्नीस ये लिखा है एंड इसके आगे लिखा है टेक्स्ट मैक्स एंड इसके आगे ये जो अननेम्ड असिस्ट है इस वाले अननेम्ड असिस्ट को तुम्हें सिलेक्ट कर लेना है। तो ऐसा सिलेक्ट कर लो, यहाँ आप देखो इस तरीके से सिलेक्ट कर लोगे एंड सिलेक्ट कर लेने के बाद तुम्हें ये कंफर्म कर लेना है कि तुमने यही वाला अननेम्ड असिस्ट को सिलेक्ट किया है। तो उसको कंफर्म करने के लिए तुम्हें यहाँ पे पाथ आईडी यहाँ पे लिख जाएगी। जब भी तुम किसी को भी सिलेक्ट करोगे तो उसकी पाथ आईडी यहाँ पे लिख जाएगी एंड यहाँ पे देखो ब्रैकेट में टेक्स्ट मैक्स लिख गया है, तो इसका मतलब है कि हमने सही वाले पाथ आईडी को सिलेक्ट किया है। अब इसको सिलेक्ट कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे देखो एक लास्ट में मिलेगा इंपोर्ट डंप, तो इंपोर्ट डंप के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद my computer D वाले फोल्डर के अंदर, ओ बी बी के अंदर एंड इस वाले फोल्डर के अंदर जो कि हमारा एफ एफ एम मैक्स रहेगा, तो इसके अंदर आ जाना है। एंड यहाँ पे आ जाने के बाद एक ये वाली फाइल मिलेगी new text max for three five F E, तो इस वाली फाइल को टैप करो, यहाँ पे थर्ड वाली फाइल को ऐसा टैप करोगे ये सिलेक्ट हो जाएगी। अब तुम्हें इसको ओपन कर देना है। ओपन कर देने के बाद then यहाँ से इसको ओके करना है। ओके कर देने के बाद यस करो। यस कर देने के बाद my computer D वाले फोल्डर के अंदर एंड इस फाइल के अंदर मत जाना, ठीक है। सेव करते टाइम पे इस वाले फाइल के अंदर मत जाना, डायरेक्टली इसको यहीं पर बाहर ही इसको सेव कर दो। तो इसको कर देते हैं हम लोग यहाँ से इसको सेव, यहाँ पे इसको कट करके हाँ इसको सेव कर देंगे। अब ये फाइल हमारी सेव हो चुकी है। अभी तुम्हें वापस से फाइल के ऊपर टैप करना है, ओपन पे आना है एंड आ जाने के बाद फिर से my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओ बी बी मेकिंग के अंदर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद अब हम लोग बनाएंगे मैजिक बुलेट की फाइल को। तो उसके लिए पहले थ्री बी थ्री बी वाले को सिलेक्ट कर लेंगे एंड ये कर देने के बाद ओपन कर देना है। ओपन कर देने के बाद सबसे लास्ट वाले को सिलेक्ट करो एंड ओके कर दो। एंड then ये कर देने के बाद अभी देखो थ्री बी थ्री बी वाले का पाथ आईडी क्या था, नाइन्टी फोर, तो यहाँ पे नाइन्टी फोर ढूंढ लेते हैं। ये रहा पाथ आईडी एंड इसके नीचे ही वन टू थ्री फोर लिखा है, तो यहाँ पे हम लोग पाथ आईडी नाइन्टी फोर ढूंढेंगे। तो नाइन्टी फोर ये देखो ये है।
तो देखो पाथ आईडी नाइन्टी फोर इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है। एंड देखो सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ से कंफर्म कर लेना कि हाँ तुमने कौन सी पाथ आईडी को सिलेक्ट किया है। अब ये कर देने के बाद तुम्हें इस वाले फाइल के अंदर कर देना है एक्सपोर्ट डंप, तो एक्सपोर्ट कर देना है। Then यहाँ पे my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओबीबी मेकिंग के अंदर एंड यहीं पर इसको ले आकर के सेव कर देना है। अब ये सेव कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे इसको ओके करना है। ओके कर देने के बाद फिर से फाइल के ऊपर ओपन पे आ जाओ एंड फिर से my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओबीबी के अंदर एंड इस बार तुम्हें इस वाली फाइल को सिलेक्ट कर लेना है जो कि रहेगा double E twenty five nine A. तो इस वाली फाइल को टाइप करो, सिलेक्ट हो जाएगा। Then open करो, फिर से लास्ट वाले को सिलेक्ट करो एंड इसको ओके कर दो। ओके कर देने के बाद अब इसकी पाथ आईडी क्या थी, फोर्टी वन। तो पाथ आईडी यहाँ पे फोर्टी वन देखो ये है, पाथ आईडी फोर्टी वन select कर लेना। यहाँ से देख करके इस तरीके से यहाँ इस वाली जगह से देख करके कंफर्म कर लेना कि यह तुमने कौन सी पाथ आईडी को सिलेक्ट किया है। अब तुम्हें यहाँ पे इसमें भी एक्सपोर्ट डंप कर देना है and then my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओबीबी के अंदर एंड इसको यहीं पर इसको सेव कर देना है। अब ये तो हमने इन दोनों फाइल का डंप फाइल निकाल लिया है। अब चलो फिर हम लोग इसको बोले तो एम्प्टी मैनेजर के अंदर इसको एडिट करेंगे और एडिट मतलब इसके अंदर मैजिक बुलेट का जो भी कोडिंग है उसको इनपुट करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए एम्प्टी मैनेजर को ओपन कर लेना है। तो देखो एम्प्टी मैनेजर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें दो न्यू फाइल देखने को मिल जाएगी। एक रहेगा unnamed assist three B three B and दूसरा रहेगा unnamed assist double E twenty five. तो इन दोनों फाइल को पहले हम रीनेम कर लेते हैं यहाँ पे। तो शुरुआत का ये जो अननेम्ड असिस्ट है उसको रीनेम कर देंगे ताकि हमें समझने में आसानी हो। तो इसको अननेम्ड असिस्ट हटा करके ओके कर देंगे एंड इस वाले फाइल को भी रीनेम करेंगे एंड शुरुआत का जो अननेम्ड असिस्ट है उसको यहाँ पे हटा देंगे। तो इसको कर देते हैं, हटा देंगे एंड ओके, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो फाइल आ चुकी है। पहले हम लोग को इधर साइड फिर से आना है ये वाले फोल्डर के अंदर जिसके अंदर हमारी कोडिंग रहेगी। एंड यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे ये वाली फाइल को ओपन कर लेना है, magic bullet code for three B three B. And इसको ओपन कर लेने के बाद तुम्हें यहाँ पे सबसे ऊपर थ्री लाइन मिलेगा, थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करो। Then इस वाली फाइल जो रहेगी ये वाली फाइल को लेफ्ट टू राइट ऐसे स्वाइप कर देना है। स्वाइप कर देने के बाद ये एक पिन का बटन मिलेगा, तो पिन के बटन के ऊपर ऐसा टाइप करो, ये फाइल तुम्हारी यहाँ पे पिन हो जाएगी। अब तुम्हें बैक कर देना है। बैक कर देने के बाद अब तुम्हें ये वाली ओरिजिनल फाइल को ओपन कर लेना है एंड ओपन कर लेने के बाद तुम्हें यहाँ पे आना है फिर से थ्री लाइन के ऊपर। Then यहाँ पे देखो तुम्हारी जो पिन की हुई फाइल थी वो दिख जाएगी। अब तुम्हें पिन की हुई फाइल के अंदर आ जाना है एंड यहाँ पे देखो मॉडिफाइड कुछ करना है हमें। यहाँ पे देखो line number ten and line number चौदह, इन दोनों फाइल को बोले तो मॉडिफाइड करना है, एडिट करना है। तो यहाँ पे पहले हम लोग लाइन नंबर टेन कॉपी कर लेते हैं। तो पहला ये लाइन नंबर टेन है एंड दूसरा वाला जो रहेगा ये लाइन नंबर इलेवन है। तो इसको इतना ऐसा सिलेक्ट करेंगे, जीरो से लेकर के इतना करेंगे कॉपी एंड कॉपी कर लेने के बाद कहाँ पे पेस्ट करना है इसको, लाइन नंबर दस और ग्यारह पे। तो दस पे चले आएंगे एंड यहाँ पे देखो लाइन नंबर टेन, हाँ देखो ये है। तो इस जगह पे तुम्हें दस को दस और ग्यारह ये दोनों लाइन को साथ में सिलेक्ट करना है एंड इसको हटा करके एंड अपनी वाली कोडिंग को पेस्ट कर देना है। ये कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे बैक आना है इधर साइड एंड फिर से यहाँ पे लाइन नंबर चौदह को मॉडिफिकेशन करना है। तो यहाँ पे सोलह से लेकर के अठारह तक ऐसा कॉपी कर लो। कॉपी कर लेने के बाद इधर साइड आ जाना है एंड देखो यार बैकग्राउंड में थोड़ा नॉइस आएगा तो इसको इग्नोर करना। अभी तुम्हें चौदह से लेकर के एंड इसको सोलह तक, इसकी माँ का चो इसके बाद तुम्हें यहाँ पे लाइन नंबर चौदह से लेकर के सोलह तक सिलेक्ट कर लेना है एंड ये वाली कोडिंग को हटाना है एंड अपने वाली कोडिंग को पेस्ट कर देना है। अब ये कर देने के बाद सबसे ऊपर सेव का बटन मिलेगा, यहाँ पे सेव कर देना है इसको। एंड सेव कर देने के बाद वापस से थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पे देखो ये वाली जो फाइल मिलेगी जो कि तुमने अभी अभी पिन किया था, तो इस फाइल को वापस से इसी तरीके से स्वाइप कर देना है एंड यहाँ पे एक कट का बटन मिलेगा, तो कट के ऊपर क्लिक करके ये फाइल यहाँ पे क्लोज कर देना है। उसके बाद बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पे ये वाली फाइल मिल जाएगी जो कि थ्री बी थ्री बी के नाम से ब्लैक कलर की फाइल रहेगी, तो इस वाली फाइल को सिलेक्ट करके लात मार के ऐसा डिलीट कर देना है। अब तुम्हें यहाँ पे ये वाली फाइल को ओपन करना है जिसका नाम रहेगा magic bullet for double E twenty five, तो इसके अंदर आ जाना है एंड इस वाली फाइल को भी ऐसा थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करके एंड इसको यहाँ पे पिन कर देना है। पिन कर देने के बाद बैक आना है। बैक आ जाने के बाद डबल ई ट्वेंटी फाइव वाली ये वाली जो फाइल रहेगी जो कि ओरिजिनल फाइल रहेगी, तो इस ओरिजिनल फाइल के अंदर आ जाना है एंड वापस से आओ इधर वाली फाइल के अंदर एंड यहाँ से पहले लाइन नंबर दस और ग्यारह मतलब ग्यारह बारह को ऐसा सिलेक्ट कर लेना है जो कि हमें मॉडिफिकेशन करना है, तो इसको कॉपी कर लेंगे एंड लाइन नंबर दस पर हमें इसको मॉडिफाइड करना है। तो इधर साइड बैक आएंगे। बैक आ जाने के बाद यहाँ पे देखो लाइन नंबर दस ग्यारह इस तरीके से मिल जाएगा, तो इसको सिलेक्ट करो, हटा करके अपने वाली कोडिंग को पेस्ट कर दो। अब ये कर देने के बाद बैक आओ यहाँ पे। बैक आ जाने के बाद फिर से यहाँ पे देखो लाइन नंबर चौदह मिलेगा, तो इस इधर इतना मतलब ये तीनों लाइन ऐसा कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पे लाइन नंबर चौदह पे मॉडिफिकेशन कर देना है। तो इधर साइड आएंगे एंड लाइन नंबर चौदह का मतलब होता है चौदह पंद्रह सोलह तीनों, ठीक है। तो इधर साइड हटाएंगे एंड तीनों कोडिंग को ऐसा पेस्ट कर देंगे एक बार में। ये कर देने के बाद इसको यहाँ पे सेव कर देना है। सेव कर देने के बाद इसको भी ऐसा क्रॉस करो, मतलब क्लोज कर दो इसको यहाँ पे। इसके बाद बैक आओ। बैक आ जाने के बाद ये जो डबल ई ट्वेंटी फाइव के नाम से एक न्यू फाइल बन जाएगी ऑटोमेटिकली, इसको भी लात मार के ऐसा डिलीट कर देना है। अब हमारा काम यहाँ पे पूरा होता है। अभी हम लोग वापस से एक्सा गियर को ओपन कर लेंगे ताकि हम लोग इस वाली फाइल को इस वाली फाइल के अंदर इंपोर्ट करा सकें एंड इस वाली फाइल को इस वाली फाइल के अंदर इंपोर्ट करवा सकें। तो उसके लिए अपना एक्सा गियर ओपन कर लेना है। तो एक्सा गियर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे फिर से फाइल के ऊपर टैप कर देना है, then open कर देना है। ओपन कर देने के बाद my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओ बी बी के अंदर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे सबसे पहले थ्री बी थ्री बी वाली फाइल को टैप कर देना है, बोले तो इसको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर देने के बाद ओपन करो। ओपन कर देने के बाद सबसे लास्ट वाला सिलेक्ट कर देना है, then okay कर देना है। ओके कर देने के बाद इसकी जो पाथ I D रहेगी वो नाइन्टी फोर रहेगी, तो हम लोग नाइन्टी फोर ढूंढ लेते हैं। तो देखो नाइन्टी फोर ये है, ये है देखो, हाँ नाइन्टी फोर नहीं नाइन्टी फाइव है, ये है नाइन्टी फोर। हाँ देखो ये नाइन्टी फोर इस तरीके से सिलेक्ट हो जाएगा एंड यहाँ से कंफर्म भी कर लेना। अब इसको कंफर्म कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे इसको इंपोर्ट डंप कर देना है। इंपोर्ट डंप कर देने के बाद इसको my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओ बी बी के अंदर एंड इस बार तुम्हें थ्री बी थ्री बी वाली का ये जो dot T x T file रहेगा ना, तो dot T x T file को ऐसा टैप करो, ये सिलेक्ट हो जाएगा। Then इसको ओपन कर देना है। ओपन कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे इसको ओके करना है। ओके कर देने के बाद यस कर देना है। यस कर देने के बाद my computer D वाले फोल्डर के अंदर एंड इसके अंदर मत जाना, डायरेक्टली यहाँ पे इसको बाहर ही सेव कर दो। सेव कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे फिर से फाइल के ऊपर टैप करो, ओपन करो। ओपन कर देने के बाद यहाँ पे my computer D वाले फोल्डर के अंदर यहाँ पे डी के अंदर आ जाते हैं। हाँ, इसके अंदर आ जाने के बाद ओ बी बी के अंदर एंड इस बार तुम्हें यहाँ पे डबल ई ट्वेंटी फाइव वाले फाइल को टैप करके सिलेक्ट कर लेना है, then open कर देना है। ओपन कर देने के बाद इसको भी यहाँ पे सबसे लास्ट वाला सिलेक्ट करो, then इसको ओके कर दो। ओके कर देने के बाद इसकी जो पाथ I D रहेगी वो रहेगी बोले तो फोर्टी वन। तो फोर्टी वन हम लोग देख लेते हैं कहाँ पर है, ये है फोर्टी वन।
एंड इसको टैप करके यहाँ से कंफर्म अपना कर लेना जो कि तुमने अपना सिलेक्ट किया होगा। सिलेक्ट कर देने के बाद मतलब इसको कंफर्म कर लेने के बाद तुम्हें यहाँ पे इसमें भी इंपोर्ट डंप कर देना है एंड इसको कर देना है my computer D वाले फोल्डर के अंदर ओ बी बी के अंदर। एंड यहाँ पे तुम्हें ये वाली फाइल को सिलेक्ट करना है जो कि डबल ई ट्वेंटी फाइव की टी एक्स टी फाइल रहेगी। तो इसको ऐसा टैप करो, ये सिलेक्ट हो जाएगा। Then open करना है, उसके बाद ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद यस करो। यस कर देने के बाद my computer D वाले फोल्डर के अंदर, उसके बाद यहाँ पे इसके अंदर मत जाना, डायरेक्टली यहाँ पे इसको बाहर ही सेव कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे इसको देखो, यहाँ पे बाहर इसको सेव कर देना है। सेव कर देने के बाद अभी हमारा काम पूरा होता है। अभी हम लोग चलते हैं इन तीनों फाइल को अपने गेम के अंदर अप्लाई करने के लिए। तो देखो एम्प्टी मैनेजर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे एक स्टेप बैक आना है, बोले तो एक फोल्डर ऐसा बैक कर देना है। बैक कर देने के बाद तुम्हें यहाँ पे देखो ओ बी बी मेकिंग के बाहर ही यहाँ पे तीन फाइल देखने को मिल जाएगी जो कि हमने अभी अभी इसको सेव किया था। तो इन तीनों फाइल को पहले अपने गेम के अंदर अप्लाई करने से पहले यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पे प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पे फोल्डर का नाम दे देना है डाटा। तो डाटा का डी बड़ा कर देना, उसके बाद ए फिर टी ए, ठीक है। डाटा ये क्लिक करके एंड यहाँ पे देखो फोल्डर मिलेगा, फोल्डर के ऊपर क्लिक कर देना। यहाँ पे ये डाटा का फोल्डर क्रिएट हो चुका है। अब तुम्हें डाटा के फोल्डर के अंदर घुस जाना है एक साइड एंड यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे इन तीनों फाइल को ऐसा टाइप मतलब स्वाइप करके सिलेक्ट करना है एक साथ एंड सिलेक्ट कर देने के बाद इधर साइड डाटा के अंदर मूव करवा देना है। अब मूव करा देने के बाद तुम्हें यहाँ पे बैक कर देना है। उसके बाद एक साइड तुम्हें यहाँ पे थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करो एंड स्टोरेज डायरेक्टरी, उसके बाद आना है एंड्रॉयड ओ बी बी। ओ बी बी के अंदर आ जाने के बाद अपने गेम के फोल्डर के अंदर, उसके बाद ये जो मेन डॉट करके फाइल रहेगी ना, तो इस फाइल को इधर साइड कॉपी करवा दो। कॉपी करा देने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ये इस तरीके से इधर साइड कॉपी हो जाएगी। अब इसको इधर साइड कॉपी कर लेने के बाद तुम्हें यहाँ पे मेन ये वाली जो फाइल रहेगी ना, तो मेन के ऊपर ऐसा टाइप करो, आर्काइव व्यूअर के ऊपर आओ। Then यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे असिस्ट के अंदर बीन के अंदर बीन के अंदर आ जाने के बाद ये जो डाटा का फोल्डर रहेगा, डाटा के फोल्डर को लात मार के ऐसा लॉन्ग प्रेस करके रखो, लात मार के ऐसा डिलीट कर दो। डिलीट कर देने के बाद अब तुम्हें यहाँ पे ये जो तुम्हें तुम्हारा वाला जो डाटा का फोल्डर था जिसके अंदर सिर्फ तीन फाइल रहेगी, तो इन तीन फाइल वाले डाटा के फोल्डर को इधर साइड ऐड कर देना है। तो लॉन्ग प्रेस करके रखो, यहाँ पे एक ऐड का बटन मिलेगा, ऐड करके इसको ओके कर देना है। तो इधर साइड तुम्हारी फाइल्स जो है वो ऐड हो जाएगी। अब तुम्हें बैक कर देना है। बैक कर देने के बाद अभी देखो ये जो मेन डॉट करके एक फाइल रहेगी, ये जो रहेगा ये ओरिजिनल फाइल रहेगी dot O B B and ये जो बैक रहेगी डॉट बी ए के वाले फाइल को इसको लात मार के डिलीट कर देना है। अब तुम्हें यहाँ पे इसको रीनेम करना है, तो रीनेम करने के लिए लॉन्ग प्रेस करके रखो, इसको रीनेम करो एंड ये जो मेन रहेगा ना, तो मेन को हटा करके इसको लिख देना है पैच। तो पी का मतलब पैच, पी का मतलब बड़ा कर देना, P A T C H, इसको लिख करके ओके कर दो। ओके कर देने के बाद अब हमारी फाइल बिल्कुल रेडी है। अभी तुम्हें एक साइड कर लेना है स्टोरेज डायरेक्टरी, then आना है एंड्रॉयड ओ बी बी एंड आना है अपने गेम के फोल्डर के अंदर। उसके बाद यहाँ पे देखो गेम के फोल्डर के अंदर एंड ये वाला जो फाइल रहेगा, ये वाला पैच वाला फाइल, इसको इधर साइड मूव करवा देना है। यहाँ पे इसको करा देते हैं मूव। अब मूव करा देने के बाद देखो यहाँ पे एक मेन फाइल रहेगी जो कि हमारा तीन सौ चार सौ एम बी का रहेगा एंड ये वाली जो फाइल रहेगी ये सिर्फ one point sixty four M B या जितने भी एम बी का हो वो मतलब कम ही साइज़ रहेगा, एक दो एम बी ही रहेगा, ठीक है। तो ये दो फाइल अप्लाई हो चुकी है। अब तुम लोग जब अपना गेम ओपन करोगे तो तुम्हारा जो एंटीना रहेगा वो भी अप्लाई हो चुका है एंड तुम्हारा जो मैजिक बुलेट है वो भी अप्लाई हो चुका है। एंड सेम मेथड के साथ तुम लोग F F F M max दोनों के लिए बना सकते हो, कोई सा भी गेम हो दोनों के लिए बन जाएगा।
एंड कुछ और चाहिए होगा तो बता देना। एंड जो इसकी वाली कोडिंग है, इसका कोडिंग का लिंक तुम्हें मिल जाएगा कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ, जाके डाउनलोड कर लो। एंड चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर। तुम्हारा कोई सा भी अखंड प्राणी दोस्त हो तो उसको भी ये वीडियो शेयर कर दो ताकि वो भी ये सारा जुगाड़ बनाना सीख जाए। तो चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर एंड बाय।